नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण tan inverse of two x plus tan inverse of three x is equal to pi by four को हल कीजिए।
सर एक सेकंड रुकेंगे।
अब इसको सॉल्व करते हैं। पहले हम एक दिया गया समीकरण को लिख लेते हैं। समीकरण है since tan inverse of two x plus tan inverse of three x is equal to pi by four. ठीक है बच्चों, अब इसमें हम कौन सा फार्मूला अप्लाई करें? हमारे पास फार्मूला है tan inverse x plus tan inverse y. इन दो आईटीएफ को जोड़कर एक आईटीएफ यानी टेन इनवर्स के रूप में लिखा जा सकता है, तो इसके लिए हम फार्मूला अप्लाई करते हैं। Tan inverse of x plus tan inverse of y is equal to tan inverse of x plus y upon one minus x into y. ये कब लागू होता है बच्चों? When x into y is less than one. ये ध्यान रखना है, ठीक है। जब हम इसके हल प्राप्त करेंगे, x का मान प्राप्त करेंगे, तो हम इस शर्त को ध्यान पे रखेंगे। तो चलिए फार्मूला लगाते हैं। तो there implies tan inverse x plus tan inverse y लगा दीजिए। Tan inverse of x plus y that is two x plus three x upon one minus two x into three x is equal to pi by four. ठीक है बच्चों, अब इसको लिखा जा सकता है, यहाँ पर दो तरीके सम-, समझ सकते हैं हम, या तो दोनों तरफ टेन ले लीजिए, तो दोनों तरफ टेन लेंगे तो tan of tan inverse of this, या एक बार और सरल कर लेते हैं, एक स्टेप बढ़ा लेते हैं। ये हो गया फाइव एक्स बाई ये हो गया one minus six x square और is equal to pi by four. दोनों पक्षों का टेन ले लीजिए, तो ये टेन ऑफ टेन इनवर्स हट जाएगा, ये बच जाएगा five x upon one minus six x square is equal to tan pi by four, और टेन पाई बाई फोर होता है वन।
टेन पैंतालीस अंश, तो five x by one minus six x square is equal to one. अब इसको और मानक रूप में लाइए, एक इक्वेशन दिख रहा है, x में एक इक्वेशन दिख रहा है, इसका पक्षांतर करिए one minus six x square, तो ये हो जाएगा, ये दोनों को पक्षांतर करिए, लेफ्ट साइड ले आइए, six x square plus five x minus one is equal to zero. ये x में एक वर्ग समीकरण बन गया। अब x में एक वर्ग समीकरण बन गया, छोटी क्लास में आप पढ़ चुके हो, ठीक है। चलिए हम इसको दो तरीके से हल कर सकते हैं, एक स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म, मध्य पद को दो भाग में बांटकर, यानी गुणनखंड विधि, और दूसरा सूत्र विधि। इसमें से जो आपको अच्छा लगता है वो कर सकते हैं। तो चलिए हम फाइव एक्स को स्प्लिट करते हैं, तो ये हो जाएगा बच्चों six x minus x. Split करने का तरीका आपको पता है, six x minus x minus one is equal to zero. There implies यहाँ पर six x is the common, x plus one minus one is the common, x plus one is equal to zero. आगे बढ़ते हैं, तो ये हो जाएगा x प्लस वन और दूसरा गुणनखंड आ गया six x minus one, six x minus one is equal to zero. दो गुणनखंड, गुणनखंड यानी शून्यक का सिद्धांत लगा दिया, तो x plus one is equal to zero या फिर six x minus one equal zero, then x is equal to minus one and x equal to one by six. अब यहाँ पर दो जवाब है। अब यहाँ पर कौन सा सही है, पहला x का मान सही है या दूसरा सही है, इनमें से कौन संतुष्ट करता है, इसका दोनों पक्ष बराबर आ जाए उसको चुनना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, जो शर्त हमारा सही उत्तर के लिए, चूंकि क्या होना चाहिए, x into y is less than one होना चाहिए, यानी x क्या है हमारा टू एक्स और y क्या है हमारा थ्री एक्स, तो two x into three x is less than one, that is x का square is less than one by six, x into x x square और two into three six one by six. अब करके देखिए, पहला मान इसकी जांच करते हैं, x बराबर माइनस वन रख करके देखते हैं, तो माइनस वन का square is less than one by six सही है कि नहीं देखते हैं, माइनस वन की square one, one is less than one by six, क्या वन वन बाई सिक्स से छोटा है? जी नहीं, जो सही नहीं है, जो सत्य नहीं है।
दूसरी ओर हम वन बाई सिक्स रख करके देखते हैं, तो वन बाई सिक्स का स्क्वायर यहाँ रखिए एक्स की जगह पर one by six is less than one by six, ये हो जाएगा वन बाई छत्तीस is less than one by six. अब आप देख सकते हो एक बटे छत्तीस एक बटे छः से छोटा है, जो सत्य है। तो ये जो है शर्त का पालन कर रहा है, यानी ये अभीष्ट हल है। तो आप लिख दीजिए परंतु x is not equal to minus one, x का मान माइनस वन नहीं हो सकता है, शर्त का पालन नहीं कर रहा है, अतः अभीष्ट हल ये हमारा फाइनल आंसर है। अभीष्ट हल x is equal to one by six, इस प्रकार से हम हल कर सकते हैं। तो बच्चों जब समीकरण हल करने के लिए कहा जाता है तो आपको जो हल प्राप्त होता है उसका भी जांच करना है। यदि एक से अधिक मान है तो आपको जांच करने की जरूर आवश्यकता है, उसमें से क्या दोनों सही मान है या एक सही मान है, ये आप, आपको तय करना है। अब हम एक छोटा सा समीकरण लेते हैं बच्चों। देखिए इस समीकरण की विशेषता देखिए, यह क्वेश्चन है, समीकरण हल कीजिए। ये समीकरण है tan inverse x plus two cot inverse x is equal to two pi by three. चलिए बच्चों इसको सॉल्व करते हैं। ये है दिया गया समीकरण, नोट कर लेते हैं पहले। Tan inverse x plus two cot inverse x is equal to two pi by three. अब यहां पर जब हम गौर करें, एक जो है टेन इनवर्स एक्स है जबकि दूसरा टू कॉट इनवर्स एक्स है। तो tan inverse x plus tan inverse y लगाना चाहते हैं तो इसको आपको टेन कॉट इनवर्स को टेन इनवर्स में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। फिर two tan inverse of this, फिर उसको चेंज करना पड़ेगा। तो हम एक और विकल्प लेते हैं बच्चों। यहां पर हम क्या करते हैं, टू कॉट इनवर्स एक्स को cot inverse x plus cot inverse x करते हैं। तो इसका रूप ये हो जाएगा हमारा cot inverse x plus cot inverse x is equal to two pi by three. यदि हम इसका पेयर बना दें तो हमें पता है इनका पूरक गुण, इनका योगफल पाई बाई टू होता है। Tan inverse x plus cot inverse x is equal to pi by two होता है, ये आपने गुणधर्म देखा है। तो हम इसको लिख सकते हैं pi by two plus cot inverse x is equal to two pi by three. आप इस फार्मूला को आप लिख लीजिए, यहाँ पर जो आपने अप्लाई किया है, since tan inverse x plus cot inverse x is equal to pi by two, ये लिख दीजिए, आपने इसका उपयोग किया है। अब इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं बच्चों। तो cot inverse x is equal to two pi by three minus pi by two, इसको हम हल करते हैं, कितना आ जाएगा देखिए, हल करते हैं इसको, एलसीएम कितना हो गया सिक्स, तो तीन दूनी और ये हो गया दो दूनी, और माइनस ये दो तिया छः और तीन एकम, तो बच्चों ये आ गया four pi minus three pi यानी पाई बाई सिक्स, ये पाई बाई सिक्स हो गया। ठीक है बच्चों, तो cot inverse x is equal to pi by six, there implies x is equal to cot of pi by six. Cot pi by six यानी काट तीस अंश, काट तीस अंश का मान होता है root three, therefore x is equal to root of three. ठीक है बच्चों, तो अब आप देख सकते हैं, इसको यहाँ रख करके देख सकते हैं, संतुष्ट करा के देख सकते हैं, x का यह मान जो इसको संतुष्ट कर रहा है अभीष्ट हल होगा, यही अभीष्ट हल है। तो यहाँ पर बच्चों आपने सवाल को और छोटा कर लिया, ये आपके ऊपर है, आप सवाल को कितना छोटा कर सकते हैं और कितना कम समय में आप उसको गुणधर्मों को उपयोग करते हुए बना सकते हैं।